Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम द मिसिंग क्रिप्टो क्वीन जो कि wjsnews.com पर पब्लिश हुआ है और न्यूज़ बी टी सी डॉट कॉम ने भी इसका रिव्यू दिया है, उसका डिस्कशन यहाँ पर करेंगे। तो मेन यहाँ पर इस एपिसोड का उद्देश्य है कि मनी लैंड के बारे में इन्होंने एक्सप्लेन किया है कि डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा क्या जिंदा हैं और हैं तो कहाँ हैं और कैसे हैं और उनको किस तरीके से लोग ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं, रूजा इग्नाटोवा को ट्रैक क्यों नहीं किया जा सकता और रूजा इग्नाटोवा के पास जो इतना सारा फंड है, इतना सारा पैसा है, उसको आखिर किस तरीके से यहाँ पर मॉनिटर करके नहीं पकड़ा जाता, क्योंकि ट्रांजैक्शन चेक करके लोग इस टाइप की एक्टिविटी कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन चेक कर सकते हैं कि अगर एक इंसान कहीं पर रह रहा है तो वो अपने इलेक्ट्रॉनिक जैसे कि डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नाम, इन सारी चीज़ों का यूज़ कर रहा होगा, तो उन सब चीज़ों के बाद भी उसको हम यहाँ पर किस तरीके से डिटेक्ट नहीं कर पा रहे, वो इसमें बताया गया है। तो एपिसोड सात में मनी लैंड का जिक्र किया गया है यहाँ पर बीबीसी का जो मिसिंग क्रिप्टो क्वीन का पॉडकास्ट है उसके अंदर। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ही बताया गया है कि मनी लैंड क्या होता है। तो ये यहाँ पर बता रहे हैं मनी लैंड क्या है। That what the first half of this the missing crypto queen episode is about. The second part is about Frankfurt, the city where Jamie and Georgia link that doctor Ruja Ignatova might be hiding. तो फ्रैंकफर्ट नाम से एक जगह है जहाँ पर जामी और जॉर्जिया ये दोनों सोच रहे हैं कि डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा जो है वहाँ पर छुपी हुई हो सकती है, वो मनी लैंड के नाम से यहाँ पर। In any case money land is that mythical place where the money that millionaires and corporate entities want to disappear goes. तो ये कह रहे हैं कि मनी लैंड वो जगह है जहाँ पर मिलियनेयर और बिलियनेयर जो हैं पैसा लेकर आते हैं और गायब हो जाते हैं, उसके बाद उनको कोई वहाँ पर ढूंढ नहीं पाता। The concept come from British journalist Olivia who has spent many years in investigation that, मतलब ये दूसरे एक जर्नलिस्ट हैं, ब्रिटिश जर्नलिस्ट हैं, इन्होंने भी वन कॉइन जैसी ही एक और केस में इन्वेस्टिगेशन किया था, तो वो भी जाकर फ्रैंकफर्ट और मनी लैंड वाली कंडीशन पर आकर हाइड हो गए थे। इनका कहना ये है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर इसका जो निचोड़ निकल कर सामने आता है वो ये कि मतलब आपको हर कुछ दिखाई देगा, आप हर एक चीज़ देखेंगे, आपको ये भी पता रहेगा कि जो एक इंसान कहीं छुप रहा है तो वो इस जगह पर है, यहाँ पर है, उसके पास ये प्रॉपर्टी है, ये एसेट है। लेकिन जब आप उसको ट्रैक करेंगे, सर्च करेंगे, तो आपको वहाँ पर कुछ नहीं मिलेगा, सब कुछ गायब मिलेगा। अब ये जो जामी बार्टलेट हैं, इन्होंने यहाँ पर एक पोस्टमैन से भी डिस्कशन करा है, जो कि इन्होंने इन्होंने जो फ्रैंकफर्ट में गए, इन्होंने आइडेंटिफाई करा कि यहाँ पर डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा रह रही होंगी शायद। तो इन्होंने एक पोस्टमैन से कांटेक्ट करा कि क्या यहाँ पर इग्नाटोवा नाम, डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा के नाम से कोई रहता है। तो उस पोस्टमैन ने कहा कि मैं इग्नाटोवा के नाम से किसी को जानता तो हूँ, लेकिन वो डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा है या कौन है ये उन्हें जो है नहीं पता। तो ऐसी भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। दूसरा ये कि प्रॉपर्टी सब सामने रहेगी, लेकिन जिस इंसान की वो प्रॉपर्टी है उसके नाम से वो प्रॉपर्टी जो है गायब हो जाती है। इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर हैं। तो हम इस इसका वीडियो भी यहाँ पर है इनके पॉडकास्ट का, the missing crypto queen episode 7 in plain sight करके आप इसको चेक कर सकते हैं, ये आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। और देखिए यहाँ पर ये भी है, is doctor Ruja alive, क्या डॉक्टर रूजा जिंदा है, इसमें ये सारी चीज़ें कही गई हैं। अभी देखिए क्या रहे हैं, before even mentioning money land procedure Georgia Cat confirm a possible Doctor Ruja slight sighting to presenter Jamie Bartlett, the staff of an Athens restaurant remember someone with Doctor Ruja characteristic as a part of a party of six. तो ये कह रहे हैं, देखिए मतलब जामी बटलेट जब ये गए थे यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये जगह है जामी, ये जो मनी लैंड में ये गए थे, तो जामी बटलेट जो है इन्होंने एक रेस्टोरेंट के ओनर से बात की, तो इन्होंने कहा कि क्या आप रूजा इग्नाटोवा के बारे में कुछ जानते हैं। तो ये जो है इस ये स्टाफ मेंबर है एक होटल का एथेंस में, एथेंस में एक रेस्टोरेंट का स्टाफ मेंबर है, वो कह रहा है कि वो डॉक्टर रूजा के नाम रोज रूजा इग्नाटोवा के जैसी एक शख्स को जानते हैं, जो कि एक बार यहाँ पर एथेंस में एक पार्टी हुई थी जिसमें छः लोग आए थे, तो उनमें से एक डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा के जैसी थी। तो यहाँ पर देखिए ये कंफर्म कर रहे हैं कि डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा यहाँ पर थी। What they are not sure about is exactly when did this happen. और वो ये कह रहा है कि मुझे ये नहीं पता एग्जैक्टली कि ये चीज़ हुई कब थी, मतलब डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा के जैसा उन्होंने किसी को देखा तो था, छः लोग आए थे उस पार्टी में, लेकिन कब कैसे कहाँ आए थे, कब कैसे किस डेट को आए थे, ये उसे जो है पता नहीं है। Possibility of Doctor Ruja running around Europe might have been the catalyst for the Frankfurt part of the episode. तो यहाँ पर इस एपिसोड का मेन पार्ट यही कहता है कि डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा जो है वो यूरोप में इधर उधर जो है घूम रही हैं और उनको कोई भी ऐसे मतलब लोग उनको ट्रैक भी करते हैं, आइडेंटिफाई भी कर लेते हैं, लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन होता है तो वहाँ पर उसकी कोई जिक्र नहीं आती। अगर यहाँ पर हम यूरो यूरोपोल की भी बात करें तो यूरोपोल ने अभी मतलब यूके ने, जो कि यहाँ पर मेन है यूके ने, तो यूके ने भी अभी वन कॉइन के बारे में इन्वेस्टिगेशन बंद कर दिया है। वो क्यों किया है ये नहीं कह सकते, यहाँ पर ये स्पष्ट दिया गया है। तो when it comes to other people laying to find those asset though they run invisible, तो ये कह रहे हैं कि एसेट वगैरह सब दिखाई देते हैं, लेकिन जब उसका इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो वो सब गायब हो जाते हैं। यहाँ पर ये है। अभी इस एपिसोड के मनीलैंड लीड्स टू फ्रैंकफर्ट, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा इसलिए मैं इसको यहीं पर स्किप करता हूँ। और यहाँ पर आउटकम्स क्योटोस फ्रॉम द एपिसोड आप चेक कर सकते हैं। If you are rich enough, well advised enough और क्लेवर इनफ, ये कह रहे हैं कि अगर आप अच्छे धनवान हैं, आपको अच्छी सलाह दी जाती है और आप चालाक भी हैं। तो you construct your asset in such a way that they become invisible. तो आप अपने एसेट को इस हिसाब से तैयार करते हैं कि वह गायब हो जाता है। They still exist, वे अब भी एग्जिस्ट करते हैं। You can still use them to buy things, और अपने आप अपने पैसे से कुछ भी चीज़ें खरीदने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं। You can still use them to buy political influence and nice house. और यह तो ये कह रहे हैं कि आप अपने उस पैसे से, उस एसेट से चीज़ें खरीद सकते हैं, घर खरीद सकते हैं और पॉलिटी जो राजनीति वाले लोग हैं उनको भी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। But when it comes from someone trying to find whether what's a journalist और ए पुलिस ऑफिसर, और जब कोई जर्नलिस्ट या पुलिस ऑफिसर उसको सर्च करने की कोशिश करता है, the asset are invisible, तो उस समय पर वो एसेट जो है गायब हो जाते हैं। यहाँ पर साफ सीधी सी बात है। तो episode 7 missing crypto queen का आउटकम ये निकल कर आता है कि dr ruja ignatova है, उनको कुछ लोगों ने नोटिस भी किया है, टाइम टाइम पर देखने की बात भी कही है, और उनके उसके पास जो पैसा था वो काफ़ी सारा पैसा है वो भी है, लेकिन जब कोई पुलिस ऑफिसर या कोई जर्नलिस्ट उनको देखने जाता है, सर्च करता है, ट्रैक करने की कोशिश करता है, तो वो सारे एसेट जो है डिस मतलब इनविजिबल हो जाते हैं, उसको ट्रैक नहीं किया जा सकता। लेकिन जो अमीर लोग होते हैं, जो थोड़े से चालाक होते हैं, जिनको अच्छी एडवाइस मिलती है, वो अपने पैसे को किस तरीके से यूज करना है अच्छी तरीके से जानते हैं, ताकि वो कोई भी सर्च करने पर उसको इनविजिबल मतलब ढूंढ ना सके। तो यही था एपिसोड 7। I hope आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ।